शुभमन Gill हो रहे टेस्ट Cricket में लगातार नाकाम, टी ट्वेंटी के बाद अब टेस्ट से भी होगा इनका काम तमाम। तो भैया आप सभी को पता है कि पहले टेस्ट मुकाबले में इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय टीम को शर्मनाक हार झेलनी पड़ी, 28 रनों से उन्हें मात मिला और यह ऐतिहासिक जीत इंग्लैंड ने दर्ज की है भारतीय टीम के खिलाफ। लेकिन अगर हम इस हार की बात करें तो जो सबसे बड़े गुनहगार भारतीय टीम के लिए रहे हैं वो है शुभमन Gill. पहली पारी में स्टार्ट मिला तो उस स्टार्ट को बड़े पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए, फिर दूसरी पारी में तो एक खाता भी नहीं खोल पाए। लेकिन शुभमन Gill की पारियों से यह साफ हो गया है कि भैया ये कठिन पिच के औसत दर्जे के खिलाड़ी हैं। ये statement है और बड़ा statement है, क्योंकि अगर आप शुभमन Gill की कोई भी पारी, चाहे वनडे की पारी उठाकर देख लीजिए, चाहे टेस्ट Cricket की देख लीजिए, चाहे टी ट्वेंटी की, जहां पर पिच थोड़ी सी भी हरकत करती है इनके पल्ले बॉल नहीं पड़ता और इनका हालत बहुत ही खराब हो जाता है। वैसा ही प्रदर्शन अभी लॉन्गेस्ट फॉर्मेट ऑफ Cricket में इनका चलता हुआ आ रहा है। इसको ये डिकोड भी नहीं कर पाए, ना अच्छी पिच पर ना खराब पिच पर। साउथ अफ्रीका दौरे पर जो दो मैचों की टेस्ट श्रृंखला थी वहां पर भी इनका हालत काफी खराब था, खस्ता था। फिर यहां पर भी पहले मुकाबले में ये छाप नहीं छोड़ पाए। इसके अलावा अगर हम पूरे इनके टेस्ट कैरियर पर नजर डालें तो भैया Gill का मात्र 30.58 का औसत है, उसके बावजूद इनको मौके पर मौके मिल रहे हैं। और इनके अंदर क्या खासियत देखी जा रही है, क्या खूबी देखी जा रही है, ये सोच से परे है। भारतीय कप्तान क्या सोचकर इनको मौके दे रहे हैं, कोच राहुल द्रविड़ क्यों इनके ऊपर विश्वास जता रहे हैं, फिर उसके बाद भारतीय सेलेक्टर क्या इनमें देख रहे हैं, भैया कौन सा है इनमें वो टैलेंट, वो ललक दिखाई दे रहा है जो Sarfaraz Khan जैसे खिलाड़ी में नहीं दिखाई दे रहा है, जो 70 के औसत से फर्स्ट क्लास Cricket में खेल रहा है और ये मात्र 30.58 के औसत से खेल रहे हैं, मगर मौके पे मौके मिल रहे हैं। अगर भैया आपको इसी तरीके से नाइंसाफी करनी है तो ऐसे खिलाड़ी को मौके दीजिए जो लगातार परफॉर्मेंस दे रहा है। आप ऐसे खिलाड़ी पर इन्वेस्ट कर रहे हैं जो परफॉर्म कर ही नहीं रहा है। अगर आप इनके ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देखेंगे भैया टेस्ट Cricket में, तो एक गाबा की पारी जहां नब्बे पंचानवे रन इन्होंने खेले थे, बनाए थे, फिर उसके बाद एक बांग्लादेश के खिलाफ शतक, दो पारियां आपको याद होंगी। उसके अलावा टेस्ट Cricket में इनका कोई भी योगदान नजर नहीं आएगा। और ये खेलते कहां पे, नंबर 3 पे, जहां पर राहुल द्रविड़, चेतेश्वर पुजारा जैसे बल्लेबाज बल्लेबाजी करते थे, जो एक बार खूंटा गाड़ लेते थे तो आउट नहीं होते थे। और इनका हाल बेहाल है और ऐसा लगता है कभी भी विकेट फेंक देंगे। वहीं अगर हम बात करें दूसरे खिलाड़ी की जिसके साथ नाइंसाफी होती हुई नजर आ रही है, ये है Sarfaraz Khan. भैया 45 मुकाबलों में 70 का औसत है और इनको लगातार दरकिनार किया जा रहा है भारतीय सेलेक्टरों द्वारा, भारतीय कप्तान द्वारा। क्या सोच है ये किसी को समझ में नहीं आ रही, इनको क्यों चुना नहीं जा रहा है, कहां पर गलती हो रही है, किसकी मानसिकता खराब है। सरफराज का फिटनेस एकदम ही खराब है, उनको चुना नहीं जा सकता, या फिर द्रविड़, रोहित और भारतीय सेलेक्टरों की सोच में सरफराज नहीं फिट हो पा रहे हैं, क्योंकि भैया 70 का औसत रखना फर्स्ट क्लास Cricket में बहुत बड़ी बात होती है, कॉन्सिस्टेंटली परफॉर्म करना।
अगर आप ऐसे खिलाड़ी को नहीं चुनेंगे तो सिर्फ सरफराज के कॉन्फिडेंस के ऊपर नहीं असर होगा, बल्कि अन्य युवा खिलाड़ियों के कॉन्फिडेंस के ऊपर असर होगा जो सिर्फ फर्स्ट क्लास Cricket खेलते हैं, जो ipl में नहीं खेल पाते हैं क्योंकि वो टेस्ट शैली में बल्लेबाजी करते हैं, ट्रेडिशनल अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं, उन खिलाड़ियों के कॉन्फिडेंस के ऊपर असर होगा। टेस्ट फॉर्मेट को आप डिक्लाइन कर रहे हैं क्योंकि अगर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आप नहीं चले तो भैया आपको टेस्ट नहीं खिला सकते। ऐसी कौन सी बड़ी बात हो गई कि भैया अगर वो फर्स्ट क्लास में खेल रहा है तो उसको टेस्ट में मौका दीजिए। सत्तर का औसत है, इंग्लैंड लायंस से आप खिला रहे हैं, शतक ठोक रहा है तो आप रजत पाटीदार को चुन रहे हैं जिनका सैंतालीस का औसत है। तो भैया सोच में बहुत बड़ा खोट है। अब ये खोट किसकी सोच में है, इस, ये तो अंदर की बात होगी, वो अंदर वाले ही बता सकते हैं कि किसकी सोच में खोट है, लेकिन इस खिलाड़ी को मौका मिलना चाहिए, चाहे वो शुभमन Gill की जगह मिले, चाहे रजत पाटीदार की जगह, चाहे श्रेयस अय्यर की जगह मिले, क्योंकि सत्तर का औसत फर्स्ट क्लास Cricket में बहुत बड़ी बात है। कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंटली परफॉर्म करना अपने आप में बड़ी बात है। फिटनेस तो बहुत खिलाड़ियों के नहीं है टेस्ट Cricket में, आप देख सकते हैं बड़े-बड़े दिग्गज ऐसे ही चौके छोड़ देते हैं। तो भैया फिटनेस कौन सी बड़ी बात है, इनको खिलाइए। वहीं शुभमन Gill, इनका तो पत्ता कट होने वाला है, काम तमाम होने वाला है, क्योंकि अगर आप दूसरा टेस्ट मुकाबला देखेंगे तो वहां पे जरूर इनको मौका मिलेगा, लेकिन तीसरे में फिर मझधार में इनकी नैया फंस जाएगी, क्योंकि कोहली वापसी करते हुए दिखेंगे और फिर कोहली आएंगे तो शुभमन Gill की छुट्टी हो जाएगी। आप भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि शुभमन Gill को क्यों मौका मिल रहा है आपके हिसाब से, और Sarfaraz khan के साथ अन्याय क्यों हो रहा है। मिलते हैं आपसे अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।